देश के स्तामने रखना, देश है, सिर्फ जी न्यूस पर देश की सैना के चीफ आफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत का बुधवार को देहान्त हो गया तमिलनाडू के की नोर के पास बुधवार दोपहद 12 बच कर 20 मिनट पर उनका हेलिकॉप्टर MI-17 V5 क्रैश हो गया उसमे जनरल रावत की पतनी मधुलिका रावत समेट सेना के 14 लोग सवार थे इस हादसे में 13 लोगों की मौत हो गई सीडियस बिपिन रावत सुलूर में वैलिंग्टन डिफेंस सर्वेस स्टाफ कॉलिज को संबोधित करने जा रहे थे इस विमान हादसे में सीडियस बिपिन रावत के साथ कुल 14 लोग सवार थे इनमें उनकी पतनी मधुली का रावत, ब्रिगेडियर L.A.S. लिदर, लेटिनेंट करनल हरजिंदर सिंग, नायक गुर सेवक सिंग, नायक जितिंदर कुमार, लांस नायक विवेक कुमार, लांस नायक बी साई तेजा और हवलदार सत्पाल चामिल थे इस हेलिकॉप्टर को उड़ा रहे ग्रुप कैप्टन वरुन सिंग का इलाद चल रहा है CTS जनरल विपिन रावत और उनकी पतनी के पार्थिव शरीर आज सेन्ने विमान से दिल्ली पहुँचेंगे कल जनरल विपिन रावत का अंतिम संसकार किया जाएगा जनरल रावत का पार्थिव शरीर उनकी आवास पर आम लोगों की दर्शन के लिए रखा जाएगा नमस्कार मैं हूँ सुधीश ओधरी और इस बहुती स्पेशल ब्राड़कास्ट में आपका स्वागत है और आज मेरे साथ हैं भारत के पूर्व मुख्यन आधीश जस्टिस रंजन गोगोई और हम उनी के घर पर हैं सर आपका बहुत बहुत स्वागत है जस्टिस गोगोई कभी टीवी पर किसी को इंटर्व्यू नहीं देते प्रेस से, मीडिया से हमेशा दूर रहते हैं लेकिन इस बार उन्होंने एक बुक लिखी है जो उनकी अपनी ऑटो बाइग्रफी है और इस बुक पर बात करने के लिए हमें ये मौका मिला कि हम जस्टिस गोगोई के साथ आज ये इंटरेक्शन कर सके हैं ये सवाल मुझे पहले बार कोई जर्नलिस ने पूछा जैसे सुधीर जी ने बताया कि मैंने मैं टीवी में कम आता हूं लेकिन ये किताब लिखने के बाद मैंने दो टीन टीवी इंटरव्यू दिये उसका कारण है कि मैंने किताब पब्लिक डॉमें में लाया बहुत सारे चीजे पब्लिक डॉमें में लाया और बहुतों का बहुत सवाल प्रश्ण हो सकता है इसलिए आपके मध्यम से ये सवालों का उत्तर देना मेरा फर्ज है लेकिन कई इंटर्व्यूस में शुरू करते हैं आयोध्या, रफैल, सेक्ष्वल हरेस्मेंट, रज्यसवा आप है पहले जर्नलिस्ट, फस्ट जर्नलिस्ट जिसने कहा कि आपके जिन्दी की की दौर कैसा रहा I am very thankful for the question Thank you sir, because we want to know you better और एक My Lord से जब आप इस जीवन में प्रवेश करते हैं तो वो भी एक transition होगा जो आपको भी मैसूस हुआ होगा मेरे किताब में बाकसाइड फ्लैप में लिखा है सुरीर जी यहां लिखा है कि यह जी बाकसाइड फ्लैप Essentially A family man विलकुल Something about wanting to keep up Who has always kept a low profile Away from the limelight Away from the limelight But today you are in the limelight I am in the limelight सिर्फ my lord कहने से कुछ नहीं बनता है हमने 18-19 साल के my lord के टिनियोर में बहुत ही सिंपल family life लिए और अभी my lord हट जाने पे मेरे को कोई डिफिकल्टी नहीं है जाके लोगों को मिलना पबलिक में सामिल होना मीटिंग्स में भाषन देना मुझे कोई परिशानी कोई प्रॉब्लम नहीं है in fact I like it because मैं लोगों के बीच में freely जा सकता हूँ बात कर सकता हूँ it's a phase of life life का एक दूसरा दौर है which is different but equally important equally good and equally interesting so do you feel liberated in this post my lord era no it's not a question it's not a liberated feeling का बात नहीं है liberated तो हमेशा थे judge जब थे तब भी liberated थे अभी भी free है independent है पहोट ही वैसे कुछ खास difficulty or change मैंने मैं सूस नहीं किया जी आज ये book मेरे पास है आपकी जो आपकी autobiography है इसका title आपने दिया justice for the judge अब judge तो पूरे जीवन लोगों को justice देता है आपने जीवन भर लोगों को न्याय दिया और आज ऐसा इस book के title से लगता है कि judge ही शायद न्याय मांग रहा है नहीं कोई न्याय नहीं मांग गया है किताब के मध्यम से हम ये कोशिश कर रहे हैं लोगों के पास पहुंचने के लिए कि अपने judges को थोड़ा दुसरी धंग से देखो दोन judge your judges as you judge a government servant और a politician ये जज का position थोड़ा अलग होता है जज के पुरसी में जो बैठते हैं उनके बहुत सारे constraints होते है discipline होता है वो बोलते नहीं है आप एक जज को जितने भी criticize करे जाओ उनके judgments में जितना भी आप उचा लो किचर उठा लो वो बोलता नहीं है रिप्लाइ नहीं देता है लेकिन एक पॉलिटीशन वो नहीं करते हैं वो रिप्लाइ देते हैं पब्लिक फोरूम में रिप्लाइ देते हैं तो ये जो judges silent रहते हैं चुप रहते हैं इसके मतलब वो judicial discipline फॉलो कर रहा है इसको अगर प्रपरली आप सही धंग से नहीं देखोगे तो आप judge को तो हाम करी रहो individually आप एक institutional judiciary को आप हाम करे रहा ये message है इस किताब का तो मैं एक नया सवाल बीच में add कर रहा हूँ क्योंकि आपने ऐसा कहा आपको अपने इस पूरे कारेकाल में कभी आपको ऐसा लगा कि कभी आपको यू अपको यू अर नहीं अचित नहीं है और आप जो करना नहीं सकते हैं उसके बारे सोचना भी गलत है आपका जजमेंश आते हैं क्रिटिसाइज होता है criticism is hildy judgment का criticism is hildy it helps judges to grow किस judgment में क्या कमी रह गया ये जानना जुरुरी है that is how judges grow लेकिन आज मीडिय में जो हो रहा है ये personal attack हो रहा है on the judges फलाना judgment दिया for this extraneous reason ये गलत है don't criticize the judge criticize the judgment ये फरग है don't know if you criticize the judgment तो ये system के लिए अच्छा है if you criticize the judge then ये system के लिए destructive है justice gogoi judges जो है आम तौर पर retirement के बाद सुख भी नहीं नहीं सुदीर जी आपने कहा कि मैं mr. gogoi बन गया और आप हम में justice gogoi कह रहे है ये क्यों देखिए अठारा साल के आदत आपको कितना मुश्किल होता है हमें तो कोई मुश्किल नहीं है आप हमें गोगोई बलाओ हमारे first name से बलाओ हमें justice बलाओ हमें उसरे कुछ फ़रख नहीं बरता है हुलाओ को आप बलाओ कुछ नहीं है अजर नहीं आप लिपरेटेड आप से हम यह जानना चाहेंगे कि जज़ेज आम तोर पर बाद में भूख भी नहीं लिखा करते हैं लेकिन आपने एक अपनी आपपई लिखने का फैसला किया What made you take this decision, कि मैं अपनी अपनी ओटोबाइग्राफी लिखुंगा और मैं अपनी कहानी लोगों को बताना चाहता हूं? Sudir ji, मेरे कारियकाल में, कई मुद्दे पे, इंक्रूडिंग जज्जमेंट्स, बहुत चर्चा हुआ. अच्छा. और ये चर्चा, इस, according to me, बेस्ट अपनी, बेस्ट और मिसन्फरमेशन, हाफ्टूट्स, इंक्रेक्ट फैक्स. ये किताब किन के लिए है? जिनको करेक्ट फैक्स जानने का इच्छा है. जो लोग करेक्ट फैक्स अरदी जानते हैं, अगर्दिन तो देम. पीपल फैक्स जानने कितनी जज्जमेंट्स दी होंगी? लेकिन जज्जमेंट्स लिखे होंगी. लेकिन जज्जमेंट्स लिखने में और किताब लिखने में फर्क है. और ये ट्रांजिशन आपके लिए कैसा रहा? जज्जमेंट्स के बाद ये किताब लिखना कैसा अनुभव था अपका? And could you make it very, you know, reader-friendly? लेकिन मेरा किताब का लास लाइन आप देखिए। किताब का लास लाइन पेज टूहन्रड एट लास सेंटेंस दोसो अठारा पेच में 218 और मैंने मैं आपको निकाल भूगा मैंने उसको I think मा किया है यह पढ़िये आपके दश्रक के लिए पढ़िये This has been my life, this is my story There are many other secrets, opinions and sentiments That I may or may not take to my grave Only time will tell Judgment लिखना बहुत असां काम है क्यूंकि एक जज का कोई पक्ष नहीं होता है कोई उपिनियन नहीं होता है कोई परसनल इंट्रेस्ट नहीं होता है आइन, कानून and facts of the case इस पे जज्मन बता है The easiest thing according to me सबसे असान काम जज्मन लिखना लेकिन किताब and particularly an autobiography starting from my childhood say 1970, 50 years compress it in 200 pages remember 40 year old incidents difficult ये लास लाइन जो सुदीर जी ने पढ़के आपको सुनाया इसमे सारे कहानी चुपा है किताब लिखना कितना difficult काम है कि मैं अपने पूरे हन पूरे सौ के सौ सौ सिक्विट्स या facts मैं आपके पास अभी नहीं लाया बहुत बहुत वजा है और ये facts कभी बहुत आएंगे नहीं आएंगे I can't say ये सवाल मैंने एक बार former president प्रणा मुखर जी से भी पूछा था कि उनके पास भी बहुत सारे राज थे बहुत सारे secrets थे क्योंकि वो इतने public life में दिनों तक रहे इतनी important positions पर और आप भी एक ऐसी position पर रहे हैं कि आपके पास भी secrets तो बहुत होंगे जो इसमें आप भी आपने लिखे नहीं है So what happens to those secrets? Will you take them to your grave? Or we'll get to know about them someday? I said in my book only time will tell समाही बताएगा See, किताब लिखने में हमको अपना स्थोरी लिखना है अपने जिवन के इंस्टिउशन के बारे में लिखना है लोग जो इंस्टिउशन से जुड़ा हुआ है उनके बारे में लिखना है और सबसे इंपोर्टन है कि ये सारे कहानिया लिखने में इंस्टिउशन को कोई डामज ना हुआ The institution must be protected at all cost बाला ही मैं सब कहानिया या सब राज या सब सिक्रेट पब्लिक दोमेन में ना लाओ Let me make that sacrifice in my book Let my book remain incomplete Let me be dissatisfied Let me be half satisfied But the institution cannot be harmed That is why Kitab लिखना और judgment लिखना दो अलब चीज़े हैं Since you spoke about the institution तो मैं अब आपको आपकी book के page number 101 पर ले जाता हूँ Do you today regret that you went there and you were part of that group? No, I don't regret I don't regret for a moment I have not regretted any decision or action taken by me in life You may think it is right, you may think it is wrong When I take a decision, I stick by it Press conference जो बारा जन्वरी 2018 में हुआ था बारा जन्वरी 2018 My disagreement with it is not meeting the press and speaking to the press लेकिन the size and magnitude of the press conference मुझे ये बिलकुल ही महसूस नहीं था कि इतने लोग, इतने प्रेस के मेंबस इतने वैंस, इतने कैमरास आएं के If I had known मैं जाता, लेकिन मैं थोड़ा प्रिपेड होके जाता I would have debated within myself जब ये कहा गया मेंको जब ये कहा गया मेंको Let us go and meet the press My understanding, and perhaps I am wrong My understanding was Supreme Court में 20-25 प्रेस मीडिया लोग हमेशा आते दो प्रेस लांज है उनी में से कोई आएंगे थोड़ा बाप्चित होगा, चाय पानी होगा, चले आएंगे लेकिन इस तरह का conference ये मैंने अन्विसाज नी किया था It was not in my ear But I don't regret it Because I feel that we were fully justified एक Chief Justice of India को अगर बार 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 उनकी फोर सीनियर जजजिस तेलिम कि आप जब पी आएल केसेज अलोकेट करते हो Don't go by haphazard allocations Seniority के आदाहर पे किस और कई बार कहने से भी ये नहीं हो रहा था तो क्या करते हैं हमारे दूसरा We thought there was no alternative But मान लीजिए जब आप Chief Justice of India बने और आपके Co-Brothers आपके Brother Judges अगर आपके खिलाफ इस तरह की Press Conference करते तो आपको कैसा लगता और क्या आप चाहेंगे कि ये tradition एक one-off incident बनके खतम हो जाए ये आप चाहते हैं कि ये आगे भी होना चाहिए Sudhirji, life is an experience एक बार ये जब प्रेस कानफरेंस हो गया और इसके कारण किस वज़े से हुआ Once it becomes known I think everybody every chief justice will be careful this is the moral of the study this is the success कि उनके अगर पांस जज़े जाके उनको कहेगा कि आप ये मत कीज़े आप ही करोगे ये अल्टनेट है ये सोच लो ये अल्टनेट भी चाहते हो सकता है so far as the press conference is concerned I think I hope and I am confident that there will be no second occasion for this अब कभी नहीं होगा अब कभी नहीं होगा अब कभी नहीं होगा the institution has come to a good understanding there is effective मेरे तेनियों में there was wide effective consultation ये सब बाते कोई arbitrary in my powers I will exercise it I will not listen to you ये सब हम लोग सब मिल के करते थे प्रणजन जी what makes you special and different from others is that you give very big judgments in your tenure और उन judgments की बात तो होगी जिसमें सबसे बड़ा judgment को लेकर बात आती है अयुद्या के judgment को लेकर डेर सो साल पुराना विवार जिसके बारे में हर judge ने हर bench ने ये ही सोचा की हम से जो आगे आएगा वो सोचेगा हम अभी किसी तरह से इसमें से निकलते हैं आपने उसको you took it head on और आपने ये सोचा की एक deadline रखे कि इसको निप्टाना है आज जब पीछे मुड़ कर देखते हैं उस judgment को लेकर तो कैसे देखते हैं क्योंकि देश को भी विश्वास नहीं हुआ था कि बाबरी मस्जिद और आयोध्या मंदिर का मामला कभी सुप्रीम कोट से निप्टेगा निकट भविष्य में ऐसा लग था और पचास साल तक इस पर चुनाव लड़े जाएंगे सुधिर जी मैं पीछे मुड़ के जब देखता हूं I am surprised कि मैंने क्या किया मैंने एक केस डिसाइड किया आयोध्या ये केस काफी बॉलुमिनस था हाई कोट का जज्जमेंट चार हजार पेज प्रिंट चार हजार पेज का फोर वल्यूम्स पे आ है इस से इस बुक से कहीं बड़ा इस बुक से दोसो पेज का हाई कोट का जज्जमेंट चार हजार पेज का है 4000 पेज जजमेंट which was challenged जज़ एविदेंस था होडल एविदेंस 14,000 पेज का था डोकिमेंट्स 12,000 पेज का था यह डोकिमेंट्स शंगस्क्रीट, अरबिक, पर्षियन, उर्दू इस भासाँ में था अर्कियोलोजिकल सर्वे उप इंडिया के कई वीडियो रिकॉर्डिंग्स थे विच वर एग्मिटेंट इन एविदेंस यह केस मेरे को सोपा गया मेरा प्रेडिसेसर डिपकिशा उन्होंने रिटार्यमेंट के पहले जुद बाया जुदिशल ओडर 28 या 29 ओक्टोबर 2018 में यह फिक्स कर गया यह केस कहीं से निकाल के रम कोल स्टोष में ना डाला नित यह केस मेरे पास पाय और उप माइ प्रेडिसेसर कँ यह कै लिजए यह देस्टिनी थी कि अपके हाथ से होना था यह देस्टिनी अब शुरू होता है मेरे सामने दो चाइसे थे मैं छुप जाओ यह मैं इसको फाइट करूँ अब छुप जाने का तो आदथ है नहीं so the only way, the only alternative is to fight it और हमने वही किया and this fight में एक ही problem था कि मेरा retirement लेकिन मैंने जब शुरू किया केस मैंने अपना हिसाब किया और मेरे को ऐसा लग रहा था कि it is possible to do it यह बहुत बड़ा challenge हो गया था लेकिन हम पांचों judge मिलके इस challenge को overcome किये और मेरे retirement के ड़स दिन पहले इस case का judgment आ लिए आपके साथ जो bench में judges थे क्या वो इस बात से convinced थे कि आपके tenure में रहते रहते इतने दिन में यह हो सकता है या initially they were also very doubtful about the outcome I don't know about that not for a moment any of my brother judges यह पांचों में चारों में बाकि यह सवाल खड़ा नहीं किया था कि चीफ साहब यह case हमने जो शुरू करने जा रहे हैं यह शुरू किया इस case को हम आपके retirement के पहले हम खतम कर सकेंगे यह सवाल कभी किसी ने उनके बीच में किसी ने यह रिज नहीं किया हम सब अपना जो काम करना था as per law and procedure hearing शुरू किया hearing conduct किये case close किये आज लाखों करोडों दर्शकों के लिए मैं सवाल पूछता हूँ आपसे बाद में आरूप तो बहुत तरह के लगे judgment को लेकर दबाव था pressure था आप influenced हो गए या आपने कुछ अपने हिसाब से सूचा था was there any kind of pressure on you for a yodhya verdict Sudhir ji let us assume that there was some pressure on me let us assume what about the other four judges is bench को देखिये Babdee साहब जो CGI होके अपना tenure complete कर गया है Chandrachut साहब जो CGI बनने जा रहे हैं by his son for two years look at the composition of the bench present CGI, next CGI, next CGI and two senior members गोगोई को आप influence कर लिये इन बाकी चारों को क्या किया judgment to Gogoë का नहीं judgment to bench का है बाकी चार को क्या हुआ Gogoë ने कुछ जादू किया assuming Gogoë के ऊपर आपने कुछ जादू किया या आप वे चारों को भी जादू किया चारों को influence किया तो आपने जो भी हो ओ Constitution bench of the Supreme Court को influence किया that is not good for the institution यह सब बात नहीं कहना चाहिए यह institution के लिए this great institution this great Supreme Court of India this is not in the health of the institution इस judgment के बाद एक बात मैं बड़ी अख़वारों में पढ़ रहा हूँ कि आप अपने brother judges को यह पूरा judgment देने के बाद आप एक hotel में ले गए और आपने वहाँ पर साथ में डिनर किया और लोग इसको इस तरीके से ले रहे हैं कि यह एक celebratory डिनर था उस दिन आपने celebrate किया उसके बारे में आप हमें बताइए कि यह डिनर जो आप ले कर गए अपने brother judges को उस दिन वो क्या था यह आयोध्या hearing 6 August को शुदू हो और judgment आया 9 November को August, September, October November Almost 3 and half months यह पाँचो जज spend nearly 10 hours together every day सबेरे 10 से शाम 6-7 बजे तक कोर्ट और चिंबर में बीच बीच में वीकेंड्स में डिसकॉशन्स यह जब जज्ज्मन खतम हुआ जज्ज्मन प्रनाउंस हो गया है तो हमने कहा चलो आज काम नहीं करते है एवरी डे भी वी वर्ट वेरी हाड इंडिविज्ज्ज्जे रात को एक बजे दो बजे तक काम करते लेंगे काम खतम हुआ चलो आज ही ब्रेक लेते हैं आज श्राम को काम नहीं करते हैं कल साटेड़े है को टी है जज्ज्मेंट आज आएगा या जज्ज्ज्मेंट है कल नेक्स देए यह फ्राइड को हुआ था साटेड़े है तल जज्ज्मेंट आज आज आएगा चलो आज बहार चलते हैं इसमें और कुछ नहीं है किया celebration करता है what is there to celebrate आपके जो सवाल है और आप जो कह रहे हैं कि लोग बोलते हैं यह बोल रहे हैं कि celebrate कर रहा है आओध्या जज़जमेंट इसमें there is again a very dangerous thing कि पांचों जज़ वे कमिटेड to a particular line of thinking or a particular conclusion and once they succeeded there then they celebrated that these are these are these are wrong things these are very wrong things you did not like it you see individually I don't think I tolerate it I don't like it I tolerate it but institution को नहीं बोलते हैं these judges why the other four had come for dinner if the fault lies with Gugoi in taking them to dinner the fault lies also with them in coming to dinner इसमें से Chandrachrut साब अभी CGI बनेंगे बाकी जज़ज के tenure left is left to the किसी का दो साल किसी का तीन साल tenure left अब ये कैसा लगता है कि इसके अंदर इतना सब्स्टेंस नहीं था जितना कि इसको प्रेस ने पब्लिसिटी दी जितना कि इसके बारे में एक माहौल बनाया गया जितना इसके बारे में चुनाओं में इसे इतना बड़ा मुद्दा बना दिया गया उतना सबस्टेंस इसमें नहीं था मुझे लगता है कि इत माइट भी इंफेक्ट एजियर केस पर यू तो डिसाइड देखिये सुधीर जी I think for me undoubtedly so और बाकी जज़ेश के लिए ये आयोध्या केस was just another case it was a big case big not from the point of view of law or issues big in terms of size 4,000 page 11,000 page, 13,000 page it was a big case in that way but beyond a case beyond being a case there was nothing nothing else ये 500 साल पुराना मुद्दा है 200 साल पुराना मुद्दा है religion हुए है political implications है ये सब अगर judge के माइड में आएगा कभी if it ever comes to the mind of the judge वो decision नहीं दे पाएगा कि ये ये केस में फुराना केस में ये political implications है मैं अगर इस दंग से डिसाइड करू तो ये होगा ये करू तो ये होगा कभी ये माइड is trained to think in a particular discipline में लेकिन इस केस में लोग कहते थे हुआ तो देश जल सकता है so you know Sudir ji it feels very nice when you tell me all that अब जो एक अब जब आपने जो कहा अभी मैंको बट अच्छा लगता है अच्छा लगा है ऐसा कोई consideration कि ये जज्जमें से दंगा होगा देश तूट जाएंगे ये इवन फॉरा मोमेंट ये सोच में कभी नहीं आया आना चाहिए था नहीं आना चाहिए था क्यों नहीं आया ये में नहीं जानता हूँ but never for a moment आयोध्या वाज एनिटिंग मोर देन अच्छा दिस्प्यूट between two parties over a piece of land आयोध्या पर मेरा आखरी सवाल आपसे ये रहेगा कि आपका जो भी फैसला उस पर रहा होगा उसने आपके सेकुलरिजम के जो क्रिदेंशल्स थे धर्म निर्पेक्षता का जो आपका था उस पर जरूर डेंट लगेगा ये लोगों ने कहा और आपने एक पक्ष के लिए फैसला दे थे तो दूसरा पक्ष नाराज आपको ऐसा लगा कि आपने एक तरफ ये जो फैसला लिया उससे सेकुलरिजम को लेकर लोगों ने आपको निशाना बनाया और एक पर्टिकुलर पार्टी जिसने इसे अपना मुद्दा बना रखा था उसके साथ आपकी निकटता को लेकर उसके लोगों नेस को लेकर उसे इशू बनाया कौन सा पार्टी? बीजेपी जो कि राम मंदिर को बहुत जी शुदीर जी I belong to a family of politicians आप जानते हैं Yes मैंने MLA, Mantri, Chief Minister घर में देखा है I had a choice of being a politician I did not become a politician कोई सेकुलर aspect of the implications of the judgment लोग कहते हैं लोग बहुत कुछ कहते हैं दुख होता है मन में कष्ट होता है लिकिन ये इंडिया का एक vibrant democracy है आपके एक views है You are free to express it मेरा एक view है But I am not free to express this Because I am a judge Correct That is justice for the judge आप पत्राकार हो मीडिया के परसन हो आप कुछ भी बोल सकते हो आप अकील हो आप कुछ भी बोल सकते हो आप activist हो आप judges को humiliate करोगे system को condemn करोगे लेकिन हमें चुप राना है इसलिए हम judgments के उपर comment नहीं करते हैं After retirement I have mentioned in my book Retired judges do not talk about their judgments They only attack the judgments of others आप देखिएगा राफेल में Retired Judges का क्या comment आया आयोध्या का Retired Judges में क्या comment आया तो इसलिए jokingly in a lighter way मैंने कहा Retired Judges don't talk about their judgments They only attack the judgments of others Correct, आपकी बात सही है आपने राफेल का नाम लिया राफेल भी आपके करियर में बहुत बड़ा केस माना जाएगा और Rahul Gandhi ने Supreme Court को miscourt करके चौकीदार चोर है एक बहुत बड़ा नारा भी दे दिया था जो कि आपकी कोर्ट में बाद में आया भी था और शायद ऐसा लगा कि Supreme Court ने जो नहीं भी कहा वो भी एक बड़ा चुनावी मुद्दा बन गया and in a way they were trying to use you how did you feel that day? you were trying to use me to do what? or get what? election में? election में, राफेल का चौकिदार चौर है और आप जानते हैं कि राफेल जो है वो बहुत बड़ा देखे आपने जो हमने आयुद्ध की बात की और राफेल की बात की ये दोनों वो मुद्दे हैं जिनके उपर चुनाव लड़ा जा रहा था 2019 का चुनाव राफेल पर लड़ा जा रहा था और यूद्ध की ये इलेक्शन में राफेल और बबरी मजजीद, आयुद्ध्या के इलेक्शन इसूज ये मैं क्यों ने बड़ा है आप पहले अभी क्या बोलने से क्या फैदा है अभी क्या बोलने से क्या फैदा है आप बोलने से क्या फैदा है आप मिलते ही नहीं थे किसी से I know your gates were closed that time and you hardly met any any media people that time that is on a lighter vein Jajka, his religion, his language, his thinking is the law and the constitution of India election and politics and political parties they are very important obviously in a democracy but these things don't come to the mind of the judge Raphael मैं आप से बात पूछू Raphael का जो में कॉंट्रोवर्सेल जज्जमन और जो रिव्यू में जहां पे Rahul Gandhi को Supreme Court ने कहा कि Be careful in future किसका judgment है यह किसने लिखा यह जजदर कॉन है Justice S क कॉन है Not Gokwai Main judgment is by Gokwai Both the judgments are unanimous Main judgment Even Justice Joseph Review Petition में दो judgment आया एक Sanjay Kishan कॉल एक KM Joseph even justice joseph has said review should be dismissed so the review should be dismissed is unanimous right then why is it called by judgment aap de kahaan hi lekin aap kehne ja rahe na ki logoon mein charcha hai ki a judgment has favored the government yes then it's the judgment of sk call which has favored the government not by judgment kare to government na sk call interfere but do you think you had become the poster boy that time or jovi hola i did not become the poster boy i became the punching bag and you know why i became the punching bag why because i am from northeast achcha yes sir did you ever feel yes kind of no i am feeling now i didn't feel them i'm feeling now achcha yes it's a big thing what you're saying i've said it i've said it to you i have not become the poster boy poster boys are not cannot be cannot come from the northeast punching bags i'm a punching bag of the judiciary aapko aisa kyung laga on what basis you are making this illegal gogoi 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 all the time ayodhya judgment punch judges ne likka why what is the logic tell me what is the logic except that you want a punching bag and what a easier punching bag than one which cannot give back i don't have anybody in delhi to support me i have no politicians i have no friends in the judiciary to support me who will did you ever feel lonely because you are coming from northeast no i didn't feel lonely because i come from the northeast but i felt lonely yes this northeast feeling has generated in me of late and i think i'm fully justified in i'm saying so how will you fix it that time will take care of itself but i'm telling you one thing through your medium let the powers be whether they are in the government or they are in parliament northeast needs special handling beyond that i don't want to say but treat northeast with care caution with compassion with compassion with understanding this is not the way of doing it no what you are saying it makes me feel very sad and jo aap baat kehre hai agar aisa impression hai to this is why otherwise why tell me why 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 attack and attack and attack as those all say i have retired i went back for to lead a peaceful life in guhati i have built a new house there with all my savings i couldn't attack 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 social media attack newspaper columns there and i told you aap pehle journalist hai jo a interaction interview conversation jo bhi you started on a different note ne tu kya hai pataiye look at your medias and look at the uh look at the imagination of a lot of people sexual harassment rafael ayodhya rajya sada these are the four issues aaj do saal se isko aap ghi se pite isi pe lage ho you cannot find the fifth issue why there has to have there has there has to be some decency somewhere things have to stop somewhere justice for judge now i can understand what you are saying and as i said this is sad ke aaj aapko bhi aisa mehsous ho ra hai aur itna dushprachar hua in fact mein aapki book mein hi quote kar raha hon aapne likka ki i should have realized the enormous power of the media to do or undo make or unmake my passive response in the situation was perhaps due to my lack of exposure on this front ab ab meh likhi diya to av kya bro media ki taakat ko ap samaj nahin pahai nahin pahai nahin pahai nahin pahir uska shikar ho gaye ye shikar part i don't know but lekin mein taakat nahin samjha like tim i could not understand the power of the media and sudir ji i do not want to understand that power because it doesn't concern me it does not bother me my regrets are that by hurting a man you have hurt the institution and that man held no lessen office than the cgi you have hurt the institution you have damaged the institution because we have seen that we have seen a lot of cgi in this country and we have seen a lot of cgi who have taken constitutional posts and made a governor also made a governor and they have also given judgments but you feel like that someone has picked and chosen and targeted and in my book i have written that the attack is selective the attack is selective absolutely selective why aap bataiye minabola because i'm from the northeast i cannot give a retort you see li if i had the resources of organizing things for a retort it would not have happened i was too busy in doing my work till my last day i have done three judgments after ayodhya after ayodhya rafael sabrimala roger matthew roger matthew was with regard to the powers of parliament to bring money bills through money bills bring other laws i worked in the last day was it a mistake i should have functioned differently i should have been more practical i didn't understand the power of the media and i don't want to understand until because i'm not bothered i have reached a stage of supreme indifference you can say anything it doesn't touch me now we are in this interview we are in the end of this interview and we are talking about that issue which has probably been very disappointed you have also been involved in the book and you have also been involved in the book and you have also thought that justice has not been done to a justice that's sexual harassment case and i feel like that people should hear that you should hear that and today you have a full opportunity that you have to hear that that you are very powerful you are misusing your position you can influence the investigation and you have not done justice this impression that you have created created so what do you want to say about it today and you have also done your inquiry this question i have given a lot of media houses in the last two days in my book three questions i have given did i preside over my own case was the bob de committee constituted by me was the procedure followed in-house procedure flawed and fourth was the reinstatement of the employee a quid pro q presiding over my own case presiding over my own case and here xyz have gone to the extent of saying presided over his own case and gave himself a clean chit yes yes 20 tarikh 20th april ka jo in so motor proceedings rua jis proceedings mein meinne betha wo order ap parhiye baad mein parhiye let your let your readers lead yes a order is it an effective order it is an advisory order if media please do not publish or be careful in publishing uncorroborated rumors where is the clean chit kitab mein chapter mein meinne kaha through hindsight it may be have been better if i did not sit on the bench ye meinne maana but where is the clean chit where is the preside over the case next is bahut log retired judges also memorial lectures mein travesty of justice gogoi constituted the committee which will decide the allegations against him matlab gogoi ne me committee ka composition committee mein koon-koon bethega iska ninnay gogoi ne kiya baat durbaid unfortunate kitna learned people are talking like this humne kitab mein dikhaya with documents ki may april ko mainne by a writ letter i had given handed over this matter to justice bob day the senior most judge the senior most judge and this full court resolution is a full court resolution in a kitab it's a re-nicture so what did i constitute the bob day committee what did i have done that should i have given the and hang me because he is the person who would have been benefited most with one line there is a prima facie case against Justice Gogoi ये बबबडे ने अगल लिखता बबबडे उड़ गट seven months more of tenure मैंने अपना Nick और बबबडे साम को दिया और रशी भी दे दिया पासी दे दो मेरे को इड़ाइ कॉंस्टिटुटे ट कमीटी? पढ़िये किताब? क्या बोलरहे हैं है रिटार जजडेस in public meetings जहां लोगों तालिया, तालिया what is this? Bob Deh committee followed in-house procedure that is not in accordance with law इन-house procedure in-house procedure in-house procedure in-house procedure 21, आज 22, वाईश साल हो गया ये है is a facet of Independence of Judiciary कि कोई भी नहीं जुरिष्ट एक जगेंस के कुछ इलजाम लगा है। तो यह सिदा इंक्वाइड में जाता है। जगें बिकाम दिमोरलाइब इंस्टीटिऊशन इंसुपर。 यह जगेंसेंभा इंसल किसे निखसेंगेंगी लगेंपने। इस इस इनष काई। जाता है। no outsiders are allowed, no advocates are allowed. The saare procedure is there in black and white, and this procedure has held the ground for 20 years. अवक्या कहते हैं? नइ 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 गोगोई के साथ यह प्रोचिडिर नहीं चलेगा. रह प्रोचियों के लिए गोगे के लिए कनून मा प्रदी लिए और प।। वाई गोगोई बताएए कानून आपको पसंद नहीं है आप इनेडिकवेट कानून कानून बदल दीजिए लेकिन जब तक कानून रहता है उसको यूनिवरसली एक्रास ड़ बॉर्ड सबके लिए कानून समान होता है आपको ऐसा अपता है कि सुप्रीम कोट में एक लॉबी पहले से काम कर रही थी आपके अगेंस्ट ये फ्रीडोम ऑफ एक्स्प्रेशन को भी मुद्दा बनाते हैं बाकी चीजों को भी मुद्दा बनाते हैं आपने कभी बोलने नहीं दिया और इसलिए उन्होंने दे कोई एक्स्टा इंडलिजन्स मेरे कोट में नहीं मिलता इसका नतीजा इसका रिजल्ट कुछ भी हो सकता है I don't know. I am unaware and I don't care. ये चौथा सवाल मैंने जो on the sexual harassment chapter मैंने किताब में रिखा, reinstatement of that employee. That reinstatement of the employee was made during my tenure, not after my retirement. Yes, I saw that letter also in your book. Yes, it is my tenure. लेकिन I could not have dealt with the matter. मैंने बबबदे साहब को दे दिया, senior mosque judge, कि आप जो भी उचिट साहब को इसमें करो. बबदे साहब is a man of compassion. उन्होंने रिंस्टेट किया. मैंने matter उनको handover करके, मैंने सवाल करूं कि आप क्यों रिंस्टेट किया? रिंस्टेट किया बबदे साहब के विज्डम में. I am not going to question his wisdom. मैंने दो employees को summarily dismiss किया था. अनि लंबानी के case में, forgery case में. बबदे साहब ने उनको भी रिंस्टेट किया. यह कहीं नहीं आया. वो रिंस्टेटमेंट कहीं नहीं आया. एक चोटा सा टेलिग्राफ में आर्टिकल आया. यह रिंस्टेटमेंट इंडियन एक्स्प्रेस, एक्सेटरा, एक्सेटरा, headline news. क्योंकि इसको आपके खिलाफ माना गया, क्यों वो रिंस्टेट जो हुआ, वो… और दूसरा, उसका मतलब है कि आप गलती पर थे. और वो जो employee थी, वो सही थी. Compassion is not a part of administration. You throw out compassion out of the window, administration will become totally lifeless. एक मैं आपसे एक emotional स्वाल पूछना चाहता हूं. आपने पनी बुक में भी लिखा है, You are a family man. When this allegation was made, and when you came home that day, how did you face your family? And what happened after that? And this is a question not to achieve justice of India, to a human. Perhaps that is one of the memories that I will take to my grave. You are a family man. Many of your viewers are family man. Let them answer that question for themselves. How a family man would feel? It was horrible, it was terrible. But I have to live with it. And I am living with it even today. और क्या आपने जो टाइटल रखा Justice for the Judge वो यहीं से प्रभावित है? नहीं, नहीं. It is a bad experience. But I don't want to say that this experience came from this experience. It had a role. It had a role. I don't want to say that this role is not. But not the... It's a combination of many. I am asking justice for the Judge. Don't misunderstand me. I am asking justice for the Judge. क्योंकि मेरा साथ justice अब भी कर सकते हैं. It is over. Justice करोर, next generation of judges. What I have been through, let them not go through. Otherwise, they will all shy away from doing their duties. And democracy will be in danger. Last chapter. जब आपने राजयसभा की membership ली, उस समय भी बहुत आलूचना हुई. जब आप अपना ओथ ले रहे थे राजयसभा में, लोग हुटिंग कर रहे थे. और कह रहे थे शेम. आपको ऐसा लगता है कि आपको नहीं लेना चाहिए था. और आपने बुक में लिखा है कि आप अपने स्टेट के लिए, राज्य के लिए बहुत कुछ करना चाहते थे. इसलिए आप आलिमेंट में आए. लेकिन जब आपका रिकॉर्ड हम देखते हैं, तो उसमें ये भी आता है कि आपने कोई सवाल पूछा नहीं, आपने participation भी कुछ किया नहीं. तो अभी तक आपका जो भी tenure है एक तरीके से आपके स्टेट के लिए शूने रहा है. आपका जो आपका जो नहीं, विए आपका जो नहींग टौछ करी में आपका जो जो नहीं है। जो तो आपका जो ब्रेब कर आपका जो पूछाच ऑने लेसे आपकाशना के लिए रहा है। that I will not be attending so far as acceptance of nomination is concerned even if I were to have some regret at some point of time even if don't misquote me with the attack being made I am determined Sudhir ji attacks do not make me frightened they do not count me I know what I am doing agar mai rajya sabha membership naal leta or human rights ke chairman banta tabbhi attack hoota ki nahi thinking human rights ka to parampara hai agar law commission ka chairman leta tabbhi hota chaar mehne bole kuli naaf chaar mehne ke baad le liya ek saal ke baad leena chahi tha chaar mehne ke baad leena thai mehne jab log bolna chahte hai kuch bhi bolenge it is it is a it is a facet of what is commonly understood to be a facet of democracy ap jovi man me hai bol diji logon ne ka hii puruskar hai reward hai aap ki aapne you are a you have been pro-government you have been pro-modi maybe okay now we come back to the question what about the other judges they are also pro-modi did i sit alone and deliver any judgment to mehne kya magic kiya bataiye agar meh sa pang judges ko par me magic karke unko mayhne i could make them agree to my line of thinking to mehne jok meri ko kritikks karjaya unke oopper me magic nahi chalau ki tuvi aaja mehne saath pataiyeo to sir hum ek former chief justice of india ko interview karne ke liya ari tahe toh mehne puri book padi aur i tried my best to do justice with this interview kyunki bina tayyari ke aapke saath aanehi sakte thai to saare issues humne cover kie but aisa lagta hai ki abhi bhi aapke jivan ko puri tarasi isma amne dekha nahi hai what next after this that time will tell but you have not come to interview me you have come to meet ranjan gugoy not a former chief justice ranjan gugoy who happened to be a former chief justice nahi ap yakeen maani hai jab mein aapse milne ke liya a raha tha toh meray man mein je tha kye i'm going to meet my lord lekin jab aapko mila aur jabhi interview aur mujhe yakin hai ki humare jo darshak bhi dekh rahe hengu aaj unka ek naya pariche hua hooga not chief justice of india ranjan gugoy justice ranjan gugoy balki ranjan gugoy is the human being i don't know whether i have humanity or human elements in me but i am what i am and i tell your viewers i would at any day prefer to lead a quiet life than a noisy life a quiet peaceful life which perhaps is not in my destiny yeah so ho sakta hai because i earn something from that kyunki ap rajya sabha se bhi paisa nahi lete hai aapne buk mein likha hai you are not drawing your salary as a mp i'm doing not only salary i'm not even drawing any allowances my pension is not enough so i give opinions that too selectively one in three months keeps me going i am you know asan i am interacting and meeting with people who are doing a lot of social work okay and i like this is how i spend my time aapne jo kaha aakhri sawal mein loogun ke liye bhi puch leta ho baut loogun ko aisa lagta hai aur yye sawal cgi se nahi ranjan gugoy se hai kya supreme court mein bhi bhrashtachar hai kya supreme court mein bhi corruption hai is sawal ka jawaab mein is dhang se dunga corruption is as old as society corruption has become a way of life acceptable way of life or judges don't drop from heaven does it answer your question partially but maybe we'll wait for your next book for this sudir ji it's not very easy writing a book i took one year three months to write this i told you let me see what response i get to the book thank you so much sir thank you so much to all your viewers thank you thank you so much thank you sir yes sir जहां एक तरह बर्फ अपने साथ बहुत खूपसुरत नजारे लाती है वहीं दूसरी और ज्यादा बर्फ लोगों की मुसीबिते बढ़ा दीती है तस्वीरें यूरोपिय देश आउस्ट्रिया की है जहां बर्फ बारी ने सारे रिकोर्ड तोड़ दिये है यहां बर्फ लोगों के लिए आफ़त बन कर बरस रही है लगातार हो रही बर्फ बारी में कई लोगों की गारियां फस चुकी है